हेलो दोस्तों, welcome to BpscGyan. मेरा नाम है आलोक रंजन सिंह और आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम डिस्कस करेंगे April महीने का बिहार स्पेसिफिक current affairs. जी हाँ, ये प्योरली बिहार स्पेसिफिक होगा। ये जो इम्पोर्टेंट सीरीज़ है ये आपके अपकमिंग एग्जामिनेशंस जैसे कि 70th BPSC examination, फिर बीपीएससी का टीचर एग्ज़ाम, बीपीएस, फिर बिहार एसएससी का एग्ज़ाम है, बिहार दरोगा का है और कई सारे दूसरे बिहार के गवर्नमेंट एग्जामिनेशन आने वाले टाइम में कंडक्ट होंगे, उन सब में ये वाला जो सीरीज़ है आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट पहुंचाएगा। तो पूरा वीडियो बहुत ही इत्मीनान से देखिए और पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। तो पहला है हमारा बिहार के प्रियांश का तीरंदाजी में जलवा, शंघाई वर्ल्ड कप में भारत को दिलाया गोल्ड और सिल्वर। तो प्रियांश ये जो प्लेयर हैं ये शूटिंग में ये प्लेयर हैं, आर्चरी आप कह सकते हो, ठीक है। Archery world cup stage one tournament ये कराया जा रहा था। कहाँ पे? तो चाइना का एक शहर है शंघाई, ठीक है, यहाँ पे ही ये archery world cup stage one tournament हो रहा था। यहाँ पे इंडिया ने आठ मेडल जीते, जिसमें से कि पाँच गोल्ड मेडल थे और इसमें दो सिल्वर मेडल थे और करीबन एक, हाँ, एक ब्रॉन्ज मेडल थे, ठीक है। और इनमें से जो गोल्ड मेडल और सिल्वर मेडल है उसको जीतने में एक इम्पॉर्टेंट रोल रहा प्रियांश का, ठीक है। और प्रियांश, मैं बता दूं, प्रियांश जो है मूल रूप से बिहार के बेगूसराय ज़िले से बिलोंग करते हैं, ये चीज़ें हैं, ठीक है। प्रियांश ने इंडिविजुअल कैटेगरी में सिल्वर मेडल जीता और कंपाउंड कंपाउंड में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता। कंपाउंड यानी कि अभिषेक और प्रथमेश के साथ मिलकर इन्होंने ये तीरंदाजी करी, इस एक टीम में किया, ठीक है, उसमें इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। तो दोनों ही जीतने में ये इम्पोर्टेंट रोल अदा किया है। और ये कहाँ से बिलोंग करते हैं? बेगूसराय से, ये आपको याद रखनी है। चलिए अब आ जाते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट हमारा इम्पोर्टेंट आर्टिकल है, छः महीने की सज़ा काटने वाला मुखिया नहीं बन पाएगा, पंचायती राज विभाग ने लिखा पत्र, कहा जेल जाने वाले त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव से वंचित रहेंगे। तो यहाँ पे है कि हाल ही में सरकार का ये आया है कि छः महीने अगर किसी ने जेल में सज़ा काट लिया है तो वो मुखिया का हो, सरपंच का हो या पंचायत समिति का, कोई भी इलेक्शन वो नहीं लड़ पाएगा, ठीक है, हमेशा के लिए वो बिल्कुल नहीं लड़ पाएगा अगर छः महीने सज़ा वो काट चुका है।
अब यहाँ हमें जानना होगा पंचायती राज सिस्टम के बारे में। पंचायती राज सिस्टम से कई सारे कमिटीज़ बनाई गई, तब जाके पंचायती राज सिस्टम को एक इस्टेब्लिश किया गया, सेटअप किया गया, ठीक है। तो आ, ये जो पंचायती राज सिस्टम है, कई स्टेट्स में आपको टू टीयर मिलेंगे और कई स्टेट्स में थ्री टीयर वाले मिलेंगे। यानी कि बिहार में आपको थ्री टीयर वाला पंचायती राज सिस्टम मिलेगा। जैसे बलवंत राय मेहता कमेटी आई, अशोक मेहता कमेटी आई, जीवी के राव कमेटी आई, एल एम सिंघवी कमेटी आई, थुंगन कमेटी, गाडगिल कमेटी, ये सारे कमेटी किस चीज़ से रिलेटेड हैं? तो पंचायती राज सिस्टम से। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। और सबने, किसी ने टू टीयर, किसी ने थ्री टीयर, ऐसे इस तरीके से इंडिकेट किए कि ये ऐसा होना चाहिए, ये ऐसा होना चाहिए। सबने अपने जब रिपोर्ट सबमिट किए तो सबने कुछ ना कुछ चीज़ें बताई। और जो पहला राज्य था, यानी कि हम कह सकते थी कि पहले जब एक संवैधानिक इसको एक कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस नहीं मिला था जब तक इस पंचायती राज सिस्टम को, उससे पहले आप कहो तो राजस्थान में ये पहली बार पंचायती राज सिस्टम लागू हुआ था, ठीक है। और सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट 1992 में ये इस एक्ट के तहत इसको बिल्कुल कॉन्स्टिट्यूशनल दर्जा दे दिया गया। यहाँ पे पार्ट, पार्ट नाइन यहाँ पे ऐड किया गया, इलेवेंथ शेड्यूल ऐड किया गया इसमें पंचायती राज सिस्टम के लिए, ठीक है। पंचायती राज सिस्टम बेसिकली एक ही इसका ऑब्जेक्टिव था कि लोकल गवर्नेंस पे हम यहाँ पे ज़ोर दें और डिसेंट्रलाइज करें पावर को। जो पावर पूरा का पूरा सेंटर गवर्नमेंट में है या फिर उसके बाद स्टेट गवर्नमेंट में है, वो, वो जो पावर है ना बिल्कुल बटे और जाए बिल्कुल ही बेस लेवल पे, बिल्कुल ही गांव लेवल पे, ये पंचायत लेवल पे ये पावर जाए, ठीक है। तो ये था पंचायती राज सिस्टम का ऑब्जेक्टिव। पंचायती राज सिस्टम को सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट 1992 के तहत इसको कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस मिल चुका था। आर्टिकल 243 से 243 ओ तक इसके प्रोविजंस आपको मिलेंगे हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में। और आ, क्योंकि 1992 को ये एक्ट अमेंड हुआ था, बनाया गया था, तो और ये जो लागू जो हुआ था पंचायती राज सिस्टम, ये लागू कर दिया गया था 24 April 1993 को। इसलिए हम हर साल 24 April को पंचायती राज दिवस ऑब्जर्व करते हैं। और आपको बता दूं कि पंचायत जो है वो इसके बारे में प्रोविज़न आपको डीपीएसपी में भी मिलेगा। डीपीएसपी के आर्टिकल 40 में इसके प्रोविज़न्स भी दिए गए हैं।
तो आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे अपने। नेक्स्ट आर्टिकल है कि governor Rajendra Vishwanath Arlekar is likely to inaugurate the two day Kundalpur Mahotsav in Nalanda on Sunday to mark the two two thousand six hundred twenty third birth anniversary of Lord Mahavir, the twenty fourth Jain Tirthankar. तो कुंडलपुर महोत्सव ये ऑब्जर्व किया गया कहाँ पे, ये भी इम्पोर्टेंट है। तो कुंडलपुर महोत्सव हुआ बिहार के नालंदा में, ये भी याद रखिएगा। किनके बर्थ एनिवर्सरी पे? तो महावीर, महावीर का जो पूरा नाम था वर्धमान महावीर, जो कि जैनिज़्म, जैनिज़्म यानी कि जैन धर्म जो है उनके चौबीसवें तीर्थंकर थे और लास्ट तीर्थंकर, इसके बाद कोई भी तीर्थंकर नहीं हुए। ठीक है, ट्वेंटी फोर तीर्थंकर, इनके दो हज़ार छः सौ तेईसवां बर्थ एनिवर्सरी था। और पहले तीर्थंकर कौन है जैनिज़्म में? ऋषभ देव, और लास्ट हैं वर्धमान महावीर। वर्धमान महावीर जो हैं, एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि बिहार में ही ना बुद्धिज़्म का जन्म हुआ, बिहार में ही ना जैनिज़्म का भी जन्म हुआ। तो जैनिज़्म, ये जो तीर्थंकर हैं लॉर्ड महावीर, ये वैशाली ज़िले के कुंडल ग्राम में इनका जन्म हुआ था। ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है। और इनका, इनकी डेथ जो हुई थी वो पावापुरी में हुआ था, राजगीर में। राजगीर आपको कहाँ मिलेगा? नालंदा डिस्ट्रिक्ट में। ठीक है, और राजगीर तो आपके बिल्कुल ज़ुबान पे होगा ही, क्योंकि बिहार सरकार राजगीर को सबसे ज़्यादा प्रमोट करती है, क्यों यहाँ पे टूरिज़्म सेक्टर जो है बहुत ज़्यादा डेवलप्ड है इस कारण। ठीक है, हालांकि बिहार के दूसरे टूरिज़्म स्पॉट को भी और भी प्रायोरिटी देनी चाहिए, वहाँ भी डेवलप करनी चाहिए कि ऐसा नहीं है कि बिहार में डिस्प्ले करने के लिए चीज़ें नहीं है, बहुत सारी चीज़ें हैं बिहार में। ठीक है, तो और भी चीज़ों को बहुत ज़्यादा तरीके से टूरिस्ट, टूरिस्ट अट्रैक्शन करने की एक पहल करनी चाहिए। क्योंकि देखिए, अगर आप बिहार में इंडस्ट्री नहीं सेटअप कर पा रहे हैं तो एटलीस्ट एक टूरिज़्म इंडस्ट्री तो सेटअप करिए, कोई चीज़ तो हो जिसके, जिसके तहत बिहार की इकोनॉमी जो है वो ग्रो करे। चलिए नेक्स्ट में हम आ जाते हैं दरभंगा मतदान केंद्र। तो देखिए, लोकसभा इलेक्शन चल रहा है 2024 का लोकसभा इलेक्शन, ये एटीन्थ लोकसभा इलेक्शन है। ठीक है, अठारहवां। और इसमें दरभंगा मतदान केंद्र मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया है। दरभंगा मतदान केंद्र ऐप, इस ऐप के थ्रू चुनाव से जुड़ी सभी प्रकार के छोटी बड़ी सिर्फ जानकारी उपलब्धि नहीं होगी, बल्कि चुनाव कार्य में लगे जो भी ऑफिसर्स हैं उनके नाम, कॉन्टैक्ट नंबर भी दिया जाएगा इस दरभंगा मतदान केंद्र पे। ठीक है, तो दरभंगा के डीएम ने इसको यानी कि इसको लॉन्च किया है दरभंगा मतदान केंद्र। और जैसा कि आपको मालूम है, बिहार में लोकसभा, बिहार में क्या लोकसभा इलेक्शन एक्चुअली कहा जाए तो सात फेजेज़ में इस साल कंडक्ट हो रहे हैं। ठीक है, फर्स्ट फेज़ जो है वो 19 April को स्टार्ट हुआ और लास्ट फेज़ फर्स्ट जून 2024 को ख़त्म होगा और इसका रिज़ल्ट जो डिक्लेयर होगा वो फोर्थ जून को। तो फोर्थ जून को ये पता चलेगा कि आखिर नेक्स्ट पीएम ऑफ इंडिया कौन होने वाला है। ठीक है, हालांकि ये ये इलेक्शन जो है वो ये नहीं डिसाइड करता है कि पीएम कौन होगा, बल्कि ये डिसाइड करता है कि एमपी कौन होगा। ठीक है, और उसके बाद एमपी डिसाइड करेगा कि पीएम कौन होगा। समझ रहे हो बात, चीज़ें थोड़ा समझिएगा। अब अगर जनरल इलेक्शन 2024 को अगर आप देखो तो ये सात फेज हैं। सात फेज 19 April में 102 कॉन्स्टिट्यूएंसी और 21 स्टेट्स इसमें शामिल हुए, इसमें वोटिंग चला। और 89 कॉन्स्टिट्यूएंसी में 26 April को, 7 मई को चौरानवे कॉन्स्टिट्यूएंसी में, 13 मई को अंठान छियानवे कॉन्स्टिट्यूएंसीज में वोटिंग हुई। और 20 मई जो कि पाँचवा फेज है, 20 मई को उनचास कॉन्स्टिट्यूएंसी में और 25 मई 2024 को संतावन कॉन्स्टिट्यूएंसीज। और फिर फेज सात जो कि लास्ट फेज है, ये भी 57 कॉन्स्टिट्यूएंसीज और एट स्टेट्स में इसके साथ ही इलेक्शंस जो है 2024 का ये समाप्त हो जाएगा और 4 जून को रिजल्ट होगा। लेकिन फिर अब यहाँ पे देखें कि बिहार में कहाँ सातों फेज में कौन कैसे बटे हुए हैं, क्योंकि ये भी बहुत ज़्यादा ही इम्पोर्टेंट है। आप देखिए, first phase, second phase, third, fourth, fifth, six, seventh, ये सारे का डेट यहाँ पे है। उसके बाद फर्स्ट फेज़ में था औरंगाबाद, गया, नवादा, जमुई में हुआ। सेकंड में किशनगंज, कटिहार, पूर्णिया, भागलपुर, बांका, झं और थर्ड में झंझारपुर, सुपौल, अररिया, मधेपुरा, खगड़िया में, दरभंगा, उजियारपुर, समस्तीपुर, बेगूसराय, मुंगेर, सीतामढ़ी, मधुबनी, मुजफ्फरपुर, सारण, हाजीपुर। ठीक है, और छठे चरण में वाल्मीकि नगर में पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, शिवहर, वैशाली, गोपालगंज, सिवान, महार महाराजगंज।
और सातवें चरण में नालंदा, पटना साहिब, पाटलिपुत्र, आरा, बक्सर और सासाराम, काराकट, जहानाबाद में भी होगा। और देखिए दो मोस्ट इम्पॉर्टेंट एक इलेक्शन है हमारे देश में। एक तो आप देख रहे हो ये सेंटर का ये इलेक्शन है और दूसरा एक इलेक्शंस है हमारे स्टेट का, ठीक है। स्टेट लेजिस्लेटिव इलेक्शंस जो भी जो हैं वो हैं, सबके कॉन्स्टिट्यूएंसी जो है वो अलग है। क्योंकि जो आप ये एमपी के कॉन्स्टिट्यूएंसीज देख रहे हो ना, इस एमपी के कॉन्स्टिट्यूएंसी में कई सारे एमएलए के कॉन्स्टिट्यूएंसी शामिल है। कम से कम तीन चार पाँच एमएलए के कॉन्स्टिट्यूएंसी शामिल शामिल होंगे एक एमपी के कॉन्स्टिट्यूएंसीज में, ठीक है। तो ये चीज़ें भी थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। चलिए तो फिर हम आ जाते हैं अब अपने नेक्स्ट आर्टिकल पे, जो कि इम्पोर्टेंट आर्टिकल है, इलेक्शन से ही रिलेटेड है लेकिन इम्पोर्टेंट है। अब इस आर्टिकल को अगर आप देखते हो तो आपको एक चीज़ क्लियर होगी, why this village of 300 households in Bihar refuses to vote. तो देखिए पीपल में ना अवेयरनेस बढ़ रहा है। कैसे? देखिए ये मेंस में भी आपको ये ये सारे चीज़ें आपको टैग करने के लिए, ये सारी चीज़ें आप एक एग्जाम्पल के तौर पर लिखने के लिए आप रख सकते हो। कैसे? क्योंकि लोगों में अवेयरनेस बढ़ बढ़ रहा है, वो अब ये समझ रहे हैं कि अगर हम वोट दे रहे हैं तो इसके लिए जो हम चुन रहे हैं, जो एमपी जो एमएलए हम चुन रहे हैं, वो हमारे एरिया में वर्क करेगा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल पहले की तरह अगर वो एमपी एमएलए जो है वो हमारे एरिया में क्या आ, क्या करने वाला है कि बस कुछ पैसे दे देगा और वो वोट ले लेगा। नहीं, अब ऐसा नहीं हो रहा है। कई सारे सोशल मीडिया भी एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले किया है इस अवेयरनेस में। कई सारे जो स्टूडेंट्स हैं, कई सारे लो, लोग हैं, आम जनता जो है वो जाकर डायरेक्टली उनके नेता जब उनके कॉन्स्टिट्यूएंसी में उनसे वोट मांगने जा रहे हैं तो उनसे सवाल कर रहे हैं, वो क्वेश्चंस कर रहे हैं, पूछ रहे हैं कि आपने पिछली बार हमने आपको वोट किया था तो आपने हमारे लिए क्या किया। वो कुछ इम्पोर्टेंट मुद्दे वहाँ पे रख रहे हैं, वो ये बता रहे हैं कि हाँ ये वाला चीज़ तो आपने बनाया नहीं, ये हाई स्कूल आपने नहीं बनाया, आपने ये वाला रोड बिल्कुल नहीं बनाया, तो ये चीज़ें भी आपने एक रोड बनाया वो टूटा हुआ टूट गया तुरंत ही। तो इस तरीके से लोग अब जो भी एमपी उनके पास जा रहे हैं उनसे सवाल पूछ रहे हैं, और ये एक बहुत इम्पोर्टेंट है डेमोक्रेसी में, ठीक है। ये चीज़ें जिस दिन जाग गई ना, ने, नेता जब दूसरी बार हिम्मत ही नहीं करेंगे बिना कुछ काम किए वोट मांगने की, ये, ये अवेयरनेस इस तरीके से अगर फैलती रही तो, तो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इस चीज़ को आप ऐड कर सकते हो। आपसे बीपीएससी पूछ सकता है कि आप ये बताओ कि बिहार में अवेयरनेस कैसे बढ़ रही है वोटिंग के पे, या फिर बिहार में सबसे ज़्यादा कम वोटिंग हो रही है, ठीक है, वोटिंग परसेंटेज बहुत ही कम हो रहे हैं, तो वो क्यों हो रहे हैं, ये चीज़ें भी आप यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पर कोट कर सकते हो। तो बिहार का ये गांव जो है वो वोट करता ही नहीं है, बिल्कुल बॉयकॉट करता है सारे, अ, अ, सारे इलेक्शंस को। अगर वो इलेक्शंस या फिर एमएलए के इलेक्शंस हो या फिर एमपी के इलेक्शंस हो, दोनों को ही वो बॉयकॉट किया है। और ये कौन सा विलेज है, आप यहाँ पे इसका नाम देख सकते हो, खोखनाहा विलेज। अब इस विलेज का इम्पोर्टेंस बढ़ जाता है कि ये खोखनाहा विलेज जो है वो किस ज़िले में है, तो ये सुपौल ज़िले में है। और ये 2019 का जो लोकसभा इलेक्शन था उसको भी बॉयकॉट किया था, 2020 का बिहार असेंबली का इलेक्शन था उसको भी बॉयकॉट किया। और इस साल ये न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि इस साल 2024 का जो लोकसभा इलेक्शन है उसको भी इसने बॉयकॉट किया है, ठीक है। और यहाँ पे क्योंकि ये कह रहा है कि जब तक हमारे लिए कुछ सुख सुविधाएं, कुछ रोड्स वगैरह बन ही नहीं रहे हैं, हमें बिल्कुल ही अलग कर दिया गया है, कुछ मे-, मेरी बात ही नहीं हो रही है, तो हम क्यों वोटिंग करें। देखिए प्रॉब्लम क्या है ना, यहाँ, यहाँ पे इन, इनके साथ क्या प्रॉब्लम हो रहा है, ये कितने प्रॉब्लमेटिक में हैं। ये जो गांव है खोरखाहा गांव, आप इस मैप में मैं आपको थोड़ा सा बताने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए बिहार में आपको पता है कई सारी नदियाँ हैं, कई सारे रिव-, रिवर्स हैं, कई सारे जो, अ, नॉर्दर्न पार्ट में ये पूरा बिहार का मैप है जिसमें ये साउथ पार्ट हो, पार्ट हो गया, ये नॉर्थ पार्ट हो गया, ठीक है। नॉर्थ पार्ट में जो भी रिवर्स हैं वो क्योंकि हिमालय से ये आ रही हैं तो इसमें वाटर बहुत ज़्यादा होता है और यही रिवर्स जो है वो फ्लड्स का काम करती है, यानी बिहार में ना फ्लड्स लाती है। अब सुपौल में जो कोसी नदी है ना, ये जो कोसी नदी आपको यहाँ पे दिख रहा है, ये कोसी नदी एक्चुअली में दो भागों में बट चुकी है, ठीक है, ये बाढ़ के कारण। और ये जो दो भागों में जब बट गई है तो इसमें जो बीच का जो न, बीच का जो जगह है, ये वाला जो आप पार्ट बीच का इस तरीके से पार्ट देख रहे हो, एक मैं रफ स्केच पे तौर पे आपको बता रहा हूँ, बीच वाला जो ये पार्ट देख रहे हो, इस पार्ट में एक गांव बसा हुआ है, ठीक है। उसी गांव का यहाँ पे नाम आप देख रहे हो, खोखनाहा गांव ये यहाँ पे है। और उस गांव, गांव इतना अति ख़राब स्थिति से वो गुजर रहा है ठीक है, यानी कि हर बार बाढ़ आ जाती है और इधर से उधर बढ़ जाता है, वो एक इनफैक्ट एक बढ़िया से घर भी नहीं वहाँ पे कर पाता है। उसके लिए अगर सरकार कुछ नहीं कर रही है, ठीक है, वो ये चाहते हैं, तो फिर आप देखो कैसे वो कितना आधी से गिरे, वो क्यों वोटिंग करेंगे, उन, उन्हें क्यों वोटिंग में या इलेक्शंस में इंटरेस्ट होगा। तो फिर लोग ये कह रहे हैं कि बिहार में जो है वोटिंग परसेंटेज कम हो रहा है, तो कम होगा ही, क्योंकि लोगों का इंटरेस्ट हट गया है, क्योंकि हम कितना भी वोटिंग वगैरह कर लें और यहाँ पे आ, हमारा कोई वर्क होता नहीं है। तो इस तरीके से ये चीज़ें हो रही है, तो ये आपको समझना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप जैसे आप देख रहे हो, जैसे ये गंगा नदी है और नॉर्थ बिहार में अगर नदियाँ देखो तो घाघरा, गंडक, बूढ़ी गंडक, बागमती, कमला बालन, फिर यहाँ पे कोसी, महानंदा, ये सारी नदियाँ आप देख पाओगे, ठीक है। ये जो कोसी नदी है ना, ये कहीं एक कुर्सेला जगह है, यहाँ पे गंगा नदी से मिल जाती है ये कोसी नदी। अब कोसी नदी को तो आपको पता भी होगा कि इसको सौरो ऑफ बिहार भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ें भी ध्यान रखिएगा। आ जाते हैं हम नेक्स्ट आर्टिकल पे अपने। तो प्रेजेंट टाइम में हमारे वाइस प्रेसिडेंट हैं, यानी कि फोर्टीन्थ वाइस प्रेसिडेंट हैं देश के, वो हैं जगदीप धनखड़ जी। यहाँ पे आप देख सकते हो। तो उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ जो हैं वो एक दिवसीय बिहार दौरा पे आए थे। किस चीज़ में? तो आईआईएम बोध गया के छठे दीक्षांत समारोह में ये यहाँ पे चीफ गेस्ट के तौर पर यहाँ पे आए थे। बोध गया स्थित विश्व प्रसिद्ध महाबोधि मंदिर में भी इन्होंने दर्शन किया। तो आईआईएम यानी कि Indian Institute of Management, management का ये कॉलेज है जहाँ पे ये चीफ गेस्ट के तौर पर वाइस प्रेसिडेंट आए थे, ठीक है। कब आए थे? सात तारीख को आए थे, सात April 2024 को। और गया में, गया में महाबोधि टेम्पल है। महाबोधि टेम्पल को वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में यूनेस्को ने 2002 में ही ऐड कर लिया था, ठीक है। 2002 से ही Mahabodhi temple world heritage site के लिस्ट में शामिल है। बिहार का दो वर्ल्ड हेरिटेज साइट है जो कि यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया है। एक तो महाबोधि टेम्पल है, दूसरा कौन है आप बताइए कमेंट सेक्शन में, बहुत पॉपुलर है, ठीक है। हाल फिलहाल में बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहा था, तो आप कमेंट सेक्शन में बताइए, आपके लिए क्वेश्चन रहा, क्योंकि इतना पॉपुलर चीज़ अगर आप नहीं जान रहे हो तो फिर कैसे बिहार के एग्ज़ाम्स दोगे।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट आ जाते हैं Lok Sabha polls, voting time for four Bihar states extended by two hours. एक ये भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि इलेक्शंस है तो इलेक्शंस रिलेटेड जो हैं वो current affairs ज़्यादा हैं, क्योंकि, अ, April में ही ये चीज़ें शुरू हुई थी। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि दो घंटे बढ़ाए गए हैं। कितने घंटे? अ, यानी कि इलेक्शन कमीशन ने बढ़ाया था बिहार में, तो दो घंटे बढ़ाया। किन चार ज़िलों में? बांका, मधेपुरा, खगड़िया, मुंगेर। ये वो ज़िले हैं जहाँ पे हीट वेव का बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट था। ठीक है, गर्मी देख रहे हो, बहुत ज़्यादा गर्मी, हीट वेव बहुत बड़ा इम्पैक्ट यहाँ पे था। तो इसके तहत यहाँ पे कहा जो स्टेट इलेक्शन कमीशन है उसने रिक्वेस्ट करी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से कि ये हमें करना चाहिए। तो फिर ये यहाँ पे अप्रूव किया गया कि हाँ, बांका, मधेपुरा, खगड़िया और मुंगेर में जो है टाइम थोड़ा सा दो घंटे बढ़ा दिया जाए। यानी कि पहले बाकी के जनरल अगर आप देखो तो इलेक्शन टाइम क्या है, सुबह सात बजे से शाम चार बजे तक ही आप वोट कर सकते हो। लेकिन बिहार के चार ज़िलों में बढ़ाया गया है कि सुबह सात बजे से शाम को छः बजे तक आप इलेक्शन यानी कि वोटिंग कर सकते हो। ये चीज़ें यहाँ पे रखी गई। ठीक है, नेक्स्ट में आ जाइए। केसरिया स्तूपा। केसरिया स्तूपा हाल फिलहाल न्यूज़ में था। केसरिया स्तूपा ईस्ट चंपारण में आपको मिलेगा और मैं आपको बता दूं दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे लंबा, लार्जेस्ट एंड टॉलेस्ट बुद्धिस्ट स्तूपा है पूरी दुनिया भर में। ये एक सौ छः फीट लंबा आपको मिलेगा और इसका जो बेस है यानी कि ये जो स्तूपा है, ये जो बेस यहाँ पे आप देख रहे हो ये वाला, ये स्तूपा है पूरा, और ये जो बेस है इसका जो डायमीटर है ना वो एक सौ तेईस मीटर है। ठीक है, तो बुद्धिज़्म में बेसिकली स्तूपा का होता क्या है, तो इसमें ना बुद्धा का रेलिक्स रखा जाता है, बुद्धा के, अ, बुद्धा के अवशेष रखे जाते हैं इन स्तूपा में। ठीक है, तो केसरिया स्तूपा याद रखिएगा, ईस्ट चंपारण में, ईस्ट चंपारण डिस्ट्रिक्ट में आपको मिलेगा। नेक्स्ट आ जाइए, नेक्स्ट अगर आते हैं तो नाबार्ड की हम बात यहाँ पे करते हैं। NABARD extend financial support of rupees ten thousand three seventy two point eight six crore, दस हज़ार तीन सौ बहत्तर पॉइंट आठ छः करोड़ का ये फाइनेंशियल सपोर्ट जो है बिहार को बढ़ा दिया गया है, इतना सपोर्ट दिया गया है फाइनेंशियल ईयर 2023-24 में। और ये कह रहा है कि नाबार्ड के तरफ से बिहार को अब तक का हाईएस्ट है। और ग्रोथ कितना का नाबार्ड ने बढ़ाया तो 21% का पिछले साल, यानी प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर में अगर देखा जाए तो उससे 21% इस बार जो फाइनेंशियल सपोर्ट है वो बिहार को ज़्यादा मिला है। नाबार्ड आपको मालूम होना चाहिए कि ये National Bank for Agriculture and Rural Development है, ठीक है। ये बेसिकली गांव में एग्रीकल्चर के लिए, रूरल डेवलपमेंट के लिए जो है वो लोन प्रोवाइड करता है, फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड करता है नाबार्ड, ठीक है। इसका हेड क्वार्टर आपको मुंबई में मिलेगा। और नाबार्ड जो है ना ये स्टेटरी बॉडी है, दो चीज़ें होती है, ठीक है। एक स्टेटरी बॉडी हो गया या फिर ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी हो गया। कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ वो होते हैं जो ऑलरेडी संविधान बनते टाइम ही उस, उसको वहाँ पे मेंशन किया गया था, उसके लिए पर्टिकुलर आर्टिकल दिए गए थे। लेकिन स्टेटरी बॉडी वो होते हैं कि बाद में सरकार अपने ज़रूरत के अकॉर्डिंग कोई एक्ट पारित करके, एक्ट पारित किया नाबार्ड एक्ट 1981, इस एक्ट के थ्रू ये नाबार्ड जो है ये इस्टेब्लिश किया गया है और ये इस्टेब्लिश किया गया 1982 में। एक्ट कब पास किया गया? 1981 में और इस्टेब्लिश हुआ 1982 में। तो एक्ट के तहत ये पास हुआ है, इसलिए ये स्टेटरी बॉडी होता है नाबार्ड, ठीक है। और ये जो पैसे हैं दस हज़ार तीन सौ बहत्तर पॉइंट आठ छः करोड़ रुपए, इसको रीफाइनेंस, डायरेक्ट फाइनेंस और ग्रांट के सपोर्ट के रूप में यहाँ पे नाबार्ड ने बिहार को प्रोवाइड किया है, ठीक है। तो ये चीज़ें भी इम्पोर्टेंट है, याद रखना है। अब आ जाते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। तो नेक्स्ट है S J V N partners with I I T Patna to improve tunnelling project performance using advance geological models. तो एस जे वी एन यानी कि सतलज जल विद्युत निगम, ये एक पब्लिक सेक्टर यूनिट है, यानी कि सरकारी कंपनी है, भारत सरकार के अंडर ये आती है। इसका हेडक्वार्टर आपको शिमला में मिलेगा। ये हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी पावर जो है वो जनरेट करती है, हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर जनरेट करती है सतलज जल विद्युत निगम, ठीक है।
तो इसने आईआईटी पटना के साथ पार्टनरशिप किया है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पे साइन किया है। किस लिए? ताकि मिल के जो है वो डेवलप किया जा सके प्रिडिक्टिव एनालिसिस एल्गोरिदम डेवलप किया करने के लिए, जिससे to leverage integrated geotechnical data will forecast potential risk and provide yearly warning system specifically tailored for tunnelling objects. अब जो टनल बना रही है, बनाती है हाइड्रो पावर इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के लिए, उन सब चीज़ों में आईआईटी पटना जो है अपना टेक्निकल सपोर्ट प्रोवाइड कर सकता है। वो एक प्रेडिक्टिव एनालिटिक एल्गोरिदम प्रोवाइड कर सकता है, जिससे कि टनल में कितना रिस्क है उससे पहले अगर कोई रिस्क होता है बनाने में, चीज़ें करने में, तो ये पहले ही हमें वार्निंग मिल जाए, इस चीज़ के लिए ये समझौता किया गया है। ठीक है, तो सतलज जल विद्युत निगम आईआईटी पटना के साथ। आइए नेक्स्ट आ जाते हैं और आज का हमारा लास्ट है। So last but most important, Bihar एक पंचायत एक बैंक योजना। क्या है इस योजना का नाम? बिहार एक पंचायत एक बैंक योजना, जो कि जल्द ही बिहार के ग्राम पंचायतों में शुरू किया जाएगा। ठीक है, ये आर्टिकल है, यानी every panchayat should have one bank account. जितने भी बिहार में पंचायत हैं उनका एक ही बैंक अकाउंट है होना चाहिए। ये नहीं कि उनके पास पाँच छः सात आठ बैंक अकाउंट हैं, कोई किसी में किसी उस अकाउंट में पंचायत का काम हो रहा है, किसी उस अकाउंट से पंचायत का काम हो रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। जो भी काम हो वो एक ही बैंक अकाउंट से काम होता चला जाए। ठीक है, तो इसके लिए बिहार सरकार ने मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया, साइन किया है आठ बैंकों के साथ। ठीक है, और इन फ्यूचर ये नंबर और बढ़ भी सकते हैं, दस बैंक भी हो सकते हैं। ठीक है, फ़िलहाल आठ बैंक हैं, bank of India, Canara bank, SBI, PNB, central bank, south Bihar Gramin bank, north Bihar Gramin bank, ICICI bank. यानी कि कहने का मतलब ये है कि जैसे बिहार का कोई एक पंचायत है, ठीक है, चलो पंचायत पी मैं दे रहा हूँ, बिहार का ये एक पंचायत है, इसके एक ही अकाउंट होना चाहिए। यानी कि या तो आप पीएनबी का अकाउंट रखिए, एसबीआई का रखिए, सेंट केनरा बैंक का रखिए, आईसीआईसीआई बैंक का रखिए, किसी भी बैंक का रखिए, बस एक ही हमें हम आपके पास अकाउंट होने चाहिए। और ताकि उसी में बैंक जो पंचायत के जो भी ट्रांजैक्शंस हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड चाहे जो भी डेवलपमेंट के रिलेटेड ट्रांजैक्शंस हैं, वो सारे एक ही अकाउंट के थ्रू होंगे।
ठीक है, ये सरकार ने यहाँ पे किया है। तो हर पंचायत का एक अकाउंट, अगर मान लो कि किसी पंचायत का तीन चार अकाउंट है तो वो सारे अकाउंट उन्हें बंद करने होंगे और सिर्फ एक कोई अकाउंट उन्हें रखने होंगे जो कि इन आठ बैंकों में से होता हो। अब आप कहोगे कि बिहार एक पंचायत एक बैंक योजना, इससे बेनिफिट क्या है? देखिए, इस योजना के माध्यम से जो भी भ्रष्टाचार है वो रोका जा सकेगा। ग्राम पंचायत पे होने वाली जो भी फिजूल खर्ची है, एक पंचायत एक बैंक खाता योजना के माध्यम से अंकुश लग सकेगा। राज्य सरकार द्वारा एक ही बैंक खाते में पंचायतों के तमाम योजनाओं की राशि भेजी जा सकती है। जो भी अब स्टेट गवर्नमेंट जो भी पैसा फाइनेंशियल सपोर्ट भेजती है पंचायतों को, वो एक ही बैंक अकाउंट में भेजा जाएगा। ठीक है, और पंचायत इसी खाते से राशि को खर्च भी कर सकेगी। पंचायतों के बैंक खातों पर विभाग के मुख्य द्वारा मुख्यालय द्वारा निगरानी रखी जाएगी और पैसों के लेन देन में होने वाली जो गड़बड़ी है उस पर भी रोक लगेगी। इस योजना के माध्यम से बिहार की हर पंचायत में बैंक विकसित हो सकेगी, बैंक भी विकसित हो जाएगा। ठीक है, अब इन सारे जो भी बैंक हैं ये तो हर पंचायत में एक एक अपने ब्रांच तो ओपन करेंगे ही। ठीक है, तो इसलिए एक एक बैंक का ब्रांच भी वहाँ पे ओपन हो जाएगा। बिहार एक पंचायत एक बैंक योजना का कार्यान्वयन और इसकी देखरेख की जिम्मेदारी किसके अंतर्गत रहेगी? पंचायती राज डिपार्टमेंट के अंतर्गत आएगी। ठीक है, तो ये पूरा हमने डिस्कस कर लिया है अप्रैल महीने के Bihar specific most important current affairs. और जो भी notes वगैरह हैं मैं आपको TELEGRAM चैनल पे प्रोवाइड कर देता हूं। और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करिए। चलिए तो फिर हम मिलते हैं bpsc Gyan के अगले वीडियो में। Thank you for watching. जय हिंद।